गाइस हमारा चैप्टर नंबर अठारह चल रहा था Tangent and intersecting chords. इसमें हम एक्सरसाइज अठारह सी कर रहे थे। Exercise eighteen A and B already uploaded है, आप उनका लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका लिंक मिल जाएगा, आप उसको देख सकते हैं। और जो हमारे आ, हमारे अदर चैप्टर्स हैं उनके भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप उनको भी देख सकते हैं अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो। तो यहाँ पर हम करेंगे आप क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व से स्टार्ट। ओके, प्रीवियस लेक्चर हमने क्वेश्चन नंबर इलेवन तक किया था। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में देखेंगे, इसमें क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व ये है एक्सरसाइज हमारी एटीन सी। ओके, तो इसमें है हमारे पास क्या कह रहा है कि prove that the perimeter of a right triangle is equal to the sum of the diameter of its incircle and twice the diameter of its circumcircle. Means कि ट्रायंगल एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ओके, राइट एंगल ट्रायंगल इसके अंदर है हमारा बना हुआ और एक इन सर्कल है हमारे इसके अंदर सबटेंड हुआ। ओके, यहाँ पे क्या शो करना है हमें, शो करना है कि जो राइट एंगल ट्रायंगल का पेरीमीटर है, जो राइट एंगल ट्रायंगल का पेरीमीटर है वो किसके इक्वल है, equals to the sum of the diameter of a incircle, incircle के diameter and twice the diameter of circumcircle, और सर्कल सर्कल सरकम सर्कल के डायमीटर के ट्वाइस के। अब सबसे पहले बात बात आती है हमारी कि अगर ये ए बी सी एक राइट एंगल ट्रायंगल है, A B C right angle triangle ही हाइपोटेनस है, और देखो कोई भी अगर आपका सर्कल है उसमें अगर आपका नाइन्टी डिग्री एंगल बन रहा है ना, तो इसका मीन्स वो सेमी सर्कल में बना हुआ होता है। तो नाइन्टी डिग्री हमारा सेमी सर्कल में बन रहा है, और सेमी सर्कल में अगर ये बन रहा है हमारा, ओके, तो इसका मीन्स ए सी क्या है यहाँ पर, डायमीटर ऑफ सरकम सर्कल है, A C diameter of circumcircle है। अब हम इसमें देखो क्या यूज करेंगे, इसमें लेट करेंगे ये ओ सेंटर किसका, इन सर्कल का, और यहाँ से हम परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देते हैं किस पर, इन साइड्स पर। ओके, यहाँ पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे हम कुछ इस टाइप से। अब इसको ध्यान से देखें, अगर हम थोड़ा सा फिगर में एरर है हमारा, सही से नहीं बनाए है, वरना तो फिगर इसका कुछ इस तरीके से बनता कि आपको राइट एंगल ट्रायंगल इसमें कुछ इस तरीके से दिखाई देता। ओके, यहाँ पर ही सर्कल होता है इस टाइप से, और फिर यहाँ से अगर हम इसे सेंटर लेके इस पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं तो कुछ इस टाइप से होता है। ओके, तो अब अगर हम इसे देखेंगे कि हम इसमें लेट कर लेते हैं, क्या लेट क्या कर लेते हैं कि ये वाली रेडियस क्या है हमारी आर। ओके, ये सभी रेडियस है हमारी स्मॉलर मतलब इन सर्कल की, ये आर है तो ये भी आर होगा, क्यों, और ये आर है तो ये भी आर होगा, क्योंकि ये एक क्या बन रहा है हमारा, ये नाइन्टी बनता है हमारा टेंजेंट एंड रेडियाई, ठीक है, angle between tangent and radii, और यहाँ पर भी नाइन्टी है, तो ये एक क्या है हमारा, एक आप इसको अगर रेक्टेंगल बोलोगे तो अपोजिट साइड इक्वल होगी, तो ये सभी radius equal. Okay, and also यहाँ पर हम क्या लेते हैं इसमें, ये आर आर लिया हमने, ये वाली साइड इसके इक्वल होगी क्योंकि ये भी क्या है, tangent drawn from exterior point है, tangent drawn from exterior point है, तो आप इसको कोई वैल्यू लेट कर सकते हो यहाँ पर। ओके, जैसे कि अगर हम इसको लेट कर रहे हैं क्या एक्स, तो ये भी एक्स होगा, और यहाँ पर इसको अगर हम वाई लेट कर रहे हैं तो ये भी क्या होगा, वाई होगा, क्योंकि ये भी क्या है, tangent drawn from exterior points. अब देखेंगे हमें क्या प्रूफ करना है, हमें प्रूफ करना है क्या कि perimeter of right angle triangle, perimeter क्या होता है, sum of all side A B B C C A, इन सभी साइड का जो सम होगा वो किसके इक्वल होगा, आ, इस इन सर्कल के डायमीटर के, diameter of in circle, okay, जिसको हम लेट कर लेते हैं क्या, टू are plus, और आउटर सर्कल के डायमीटर के, ट्वाइस ऑफ डायमीटर के, ट्वाइस ऑफ डायमीटर, डायमीटर क्या है यहाँ पर ए सी, यहाँ ए सी है, ये हम कह सकते हैं यहाँ पर। ओके, ये प्रूफ करना है। तो प्रूफ देखो सिंपल है, इसका क्या करेंगे इसमें कि हमारे हमें पता है कि क्या कि पेरीमीटर किसके इक्वल होता है हमारा, A B B C C A के, A B B C C A के। अब इक्वल्स टू में ए बी को क्या लिख सकते हैं, देखो ए बी को ब्रेक करके हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर इनको नाम दे देते हैं कुछ P Q R, P Q R, okay, ये वाले पॉइंट है हमारे पी क्यू आर। अब ए बी को क्या लिख सकते हैं, ए बी को लिख सकते हैं A P plus P B, A P plus P B, okay, plus B C को क्या लिख सकते हैं, बी सी को लिख सकते हैं बी क्यू प्लस, इसे लिख सकते हैं B Q plus Q C, B Q plus Q C plus C A या ए सी को क्या लिख सकते हैं, A R plus R C, A R plus R C. Now A P, A P को हमने क्या लेट किया, ए पी को लेट किया हमने एक्स प्लस पी बी को क्या लेट किया हमने, पी बी को लेट किया है क्या हमने आर प्लस बी क्यू को क्या लेट किया, बी को भी हमने are he let किया है यहाँ पर, प्लस क्यू सी को क्या किया है, क्यू सी को हमने वाई लेट किया है, ए आर को क्या किया है हमने, ए आर को लेट किया है एक्स, यहाँ एक्स ले लेंगे, आर सी को क्या लेट किया है, आर सी को ले लिया हमने वाई, इनको वाई वाई लेट किया है, इनको एक्स एक्स, ये आर आर है हमारे। अब देखो इसमें क्या क्या मिल रहा है हमें, दो एक्स मिल रहे हैं टू एक्स, दो आर मिल रहे हैं टू are और टू वाई मिल रहे हैं टू वाई। लेकिन इसमें एक्स प्लस वाई क्या है, एक्स प्लस वाई ये ए सी है, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, कुछ इस टाइप से लिख सकते हैं क्या, टू are को अलग रखो, two x plus two y में से टू कॉमन लेंगे तो एक्स प्लस वाई, और एक्स प्लस वाई क्या है हमारा, एक्स प्लस वाई, ये एक्स और ये वाई, इन दोनों का सम किसके इक्वल है, ए सी के इक्वल है, और ये क्या है हमारा डायामीटर ऑफ सरकम सर्कल है। यही हमें प्रूव करना था कि sum of all side means perimeter of circle, ठीक है। ये है हमारा पेरीमीटर ऑफ सर्कल, सर्कल कहना ट्रायंगल सॉरी, ठीक है। तो क्या पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल क्या है हमारा, पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल क्या है हमारा, ये twi diameter of in circle, ये डायमीटर है, ट्वाइस ऑफ रेडियस डायमीटर होगा, and twice of diameter of the circum circle, okay. इसको हम सिंपल डी कह सकते हैं, स्मॉलर सर्कल का डायमीटर। यही प्रूव करना था हमें, हो गया ये हमारा, हो गया हैंस प्रूफ, ओके। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड था लेकिन सिंपल है बिल्कुल। अब देखेंगे थर्टींथ क्वेश्चन। थर्टींथ क्वेश्चन कह रहा है कि P is the mid point of an arc A P B of a circle, prove that the tangent drawn at P will be parallel to chord A B। अब देखो क्या कह रहा है इसमें क्वेश्चन, ये भी सिंपल है। ये कह रहा है कि एक आर्क है ए पी बी जिसमें पी मिड पॉइंट है, किसी भी सर्कल में एक आर्क है ए पी बी, ओके। तो किसी भी सर्कल में एक आर्क है हमारी क्या, ए पी बी। अब क्या करेंगे इसमें हम, अगर हम ए पी बी एक आर्क लेते हैं, इसमें मान लेते हैं ये ए पी बी आर्क लिया हमने, ए या पी और यहाँ बी, और इसमें क्या है हमारा ए पी बी में पी मिड पॉइंट है, पी मिड पॉइंट है इस आर्क का। अब इसका सेंटर हम अगर ओ ले लेते हैं यहाँ पर, तो आपको शो करना है कि इससे बनने वाला जो टेंजेंट है, पी पर बनने वाला टेंजेंट है, वो इस कॉर्ड के पैरेलल होगा। कैसे प्रूव करेंगे, अब आप देखो ध्यान से इसमें कि अगर हम इसे ज्वाइन कर देते हैं इन कॉर्ड्स को, तो ये कॉर्ड्स होंगे हमारे इक्वल। क्यों? क्योंकि अगर हमारे आर्क इक्वल है तो कॉर्ड्स भी इक्वल होंगे हमारी, तो इक्वल आर्क्स हमारे इक्वल कॉर्ड सबटेंड करते हैं। अब ये वाला जो एंगल होगा अगर हम इसे एक्सलेट कर रहे हैं तो एंगल एक्स हमारे इस वाले एंगल के इक्वल होगा। क्यों? क्योंकि एक प्रॉपर्टी हमारी एंगल इन ऑल्टरनेट सेगमेंट कहते हैं हम इसे, या फिर हम कहते हैं कि angle between tangent and chord equals to angle subtend in alternate segment. ऐसे अगर हम इसको वाई लेट करते हैं, ओके, तो ये वाई है तो ये वाला भी वाई हो जाएगा। ये भी वही प्रॉपर्टी है कि angle between chord and tangent equals to angle subtend in alternate segment X Y. और देखो ये वाली साइड इसके इक्वल है, हेंस हम कह सकते हैं कि एक्स और वाई इक्वल है। एक्स और वाई आपस में इक्वल हो गए, एक्स और वाई आपस में इक्वल हो गए, एक्स और वाई आपस में इक्वल हो गए, तो ये ऑल्टरनेट प्रॉपर्टी को शो कर रहा है। और ये वाला एंगल अगर इक्वल है, हेंस हम कह सकते हैं कि ये वाली लाइन जो है हमारी उसको हम एम एन कह सकते हैं कि ये क्या हो गया हमारा एम एन टेंजेंट पैरेलल हो जाएगा किसके, ए बी के। सिंपल ये प्रूव करना था इसमें हमें। तो इसमें टू प्रूफ क्या करना है हमें, इसमें शो करके दिखाना है, प्रूव करना है हमें क्या कि टेंजेंट एम एन पैरेलल है किसके, ए बी के। प्रूफ करेंगे सिंपल हम, तो इसमें दिखाएंगे हम क्या कि angle M P B M P A M P A किसके इक्वल, पी बी ए के, पी बी ए के, इनको हमने लेट लेट किया X, angle in alternate segment कहते हैं, ठीक है, angle in alternate segment simple ये कह देते हैं। सिमिलरली बिल्कुल ये है हमारा कि एंगल एन पी बी किसके equal, angle P A B के, पी ए बी के, ये वाई। ऑल्सो क्या होगा हमारा, also A P equals to P B, ये इम्प्लाई करेगा कि एक्स इक्वल्स टू वाई, और अगर एक्स इक्वल्स टू वाई है then हमारा क्या होगा, then angle M P A M P A equals to हो रहा है किसके, P A B, P A B alternate interior property, ये शो कर रहा है ऑल्टरनेट इंटीरियर प्रॉपर्टी, हैंस हम कह सकते हैं कि लाइन क्या है, पैरेलल है। तो आप पैरेलल लाइन कोई भी प्रॉपर्टी क्या प्रूव कर देते हो तो वो क्या होती है, लाइन पैरेलल हो जाती है। Hence M N parallels to क्या हो जाएगा, ए बी। ये करना है सिंपल हमें। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे इसमें, question number fourteen, question number fourteen question number fourteen में कह रहा है कि in the given figure M N is the common chord. M N क्या है, हमारी कॉमन कॉर्ड है of two intersecting circle and A B is their common tangent. तो प्रूव करना है हमें जो एन एम प्रोड्यूस है बाइसेक्ट करती है ए बी को एट पी पर, मतलब ए पी पी बी के इक्वल शो करना है। कैसे शो करेंगे, देखो इसको शो करने के लिए हम दिखा सकते हैं क्या यहाँ पर कि हमारे पास ये टू सर्कल्स हैं, ये हमारी कॉमन टेंजेंट है दोनों के लिए, हमारी दोनों टेन कॉमन टेंजेंट है दोनों के लिए, इसको ए पर टच कर रही है और यहाँ पर इसको बी पर। अब इनकी जो कॉमन कॉर्ड है ये पी पर इसको इंटरसेक्ट कर रही है, तो ये प्रूव करना है कि पी इसको बाइसेक्ट कर रहा है बी को। ओके, कैसे शो करेंगे इसमें, अगर हम प्रॉपर्टी यूज़ करते हैं, क्या शो करना है हमें, to show A P equals to P B करेंगे इसका हम प्रूफ। इसका प्रूफ में हम यूज़ करेंगे क्या, टेंजेंट और जो हमारा क्या होता है सिकेंट होती है, वो वाले जो रिलेशन होता है हमारा, कि क्या होता है यहाँ पर टेंजेंट का जो स्क्वायर होता है इन दोनों के प्रोडक्ट के इक्वल होगा। ओके, तो इसी का यूज़ करेंगे हम कि ए पी का स्क्वायर किसके इक्वल होगा, P N into P M के। ठीक है, ये होता है हमारा प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग। एंड ऑल्सो हमारा क्या होगा, पी बी का स्क्वायर ये होगा P N into P M की ये वाली प्रॉपर्टी की थी ना हमने कि किस टाइप से हमारा क्या होता है, किस ये जो सिकेंट है या फिर कोर्ड्स को हम एक्सटर्नली बाइसेक्ट करते हैं तो वो कैसे इक्वल होते हैं। तो हम इसमें क्या कर लेते हैं, इसको ज्वाइन कर लेते हैं कुछ इस टाइप से, और फिर हम इसमें क्या करते हैं, इस पूरे ट्रायंगल को और इस छोटे ट्रायंगल को क्या दिखाते हैं, सिमिलर दिखाते हैं, जिससे कि हमारा ये रिलेशन आता है। अब इन दोनों को अगर हम ध्यान से देखें कि ये वाला पार्ट क्या है हमारा इक्वल है आर एच एस पार्ट, तो from equation first and second से हम कह सकते हैं, from equation first and second से कह सकते हैं कि ए पी का जो स्क्वायर होगा हमारा किसके इक्वल होगा, पी बी के स्क्वायर के, और अगर इनके स्क्वायर्स इक्वल हैं तो ये वैल्यूज़ भी इक्वल होंगी। Okay, A P P B के क्या हो गया, ए पी पी बी के इक्वल हो गया। हैंस हमारा प्रूफ हो गया कि हैंस क्या कर रहा है, एम एन क्या कर रहा है, एम एन इसको बाइसेक्ट कर रहा है ए बी को, सिंपल। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है इसमें फिफ्टीन, उसको देखेंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर चलते हैं। कह रहा है कि ना given figure A B C D से cyclic quadrilateral P Q tangent, इस तरीके से फिगर है, इसको फिगर बना लेते हैं हम। इसको फिगर बनाने से क्वेश्चन जल्दी समझ में आता है। क्वेश्चन को तभी रीड करना चाहिए जब आपके पास उसका क्या हो, फिगर हो एक। तो हमें फिगर ड्रॉ कर लेना है इसका। ओके, तो कोई सजाना नहीं है फिगर को, आपको बस क्या है एक रफ फिगर बनाना है। ऐसा नहीं है कि एग्जाम में बिल्कुल एग्जैक्ट दिखाओगे बिल्कुल बनाकर इसको कंपास वगैरह से। ओके, तो इसको हम रफली बनाते हैं, ये हो गया ए। ओके, अब इसमें क्या करना है, हमें फाइंड करना है फर्स्ट में, और गिवन क्या है हमें, गिवन हम लिख सकते हैं जो भी हमारे पास गिवन वैल्यूज है। गिवन है D C Q forty degree, B D diameter given क्या है, D C Q forty, D C Q कहाँ है, D C Q forty degree. Okay, and A B D, A B D sixty degree. Find क्या करना है, फाइंड करना है हमें angle B D B C and find करना है angle B C P and find करना है angle A D B. Okay, ये एंगल फाइंड करना करेंगे इसको। अगर हम प्रूफ सोल्व करेंगे, प्रूफ नहीं बोलेंगे इसे क्योंकि हमें प्रूफ नहीं कर रहे हैं, सॉल्यूशन। तो प्रूफ किस में करते हैं, जिसमें हमें शो करके दिखानी होती है वैल्यू, जहाँ पर हमें वैल्यूज फाइंड करनी होती है वहाँ पर हम सॉल्यूशन लिखेंगे। करते हैं सबसे पहले डी बी सी को, डी बी सी ये वाला एंगल कितना होगा, ये वाला एंगल होगा फोर्टी। क्यों? क्योंकि ये एंगल्स क्या है हमारे, एंगल इन ऑल्टरनेट सेगमेंट। देखो कॉर्ड और टेंजेंट के बिटवीन एंगल है, तो ये इसके ऑल्टरनेट सेगमेंट में बनने वाले एंगल के इक्वल होगा। तो सिंपल कह देंगे हम एंगल डी सी क्यू किसके equal, angle D B C के इक्वल, ये कितना हो जाएगा फोर्टी डिग्री। इसे कहेंगे हम angle in a same segment, तो ये भी हो गया फोर्टी डिग्री। यहाँ लिख देंगे angle in a same alternate segment, same segment नहीं ऑल्टरनेट सेगमेंट। फिर बी सी पी चाहिए हमें, बी सी P, ये वाला एंगल बताओ कितना होगा, ये वाला एंगल। तो ये एंगल कितना होगा जितना ये वाला एंगल होगा। और क्या आप ये वाला एंगल फाइंड कर सकते हैं? यस कर सकते हैं। ये वाला एंगल फाइंड कैसे, कि अगर हम देखें एंगल किसमें, बी सी डी ट्रायंगल में देखें, अगर हम बी सी डी ट्रायंगल में देखें, इन सभी एंगल का सम करें हम, एंगल कौन सा, C D B plus angle C B D और plus angle B C D बोलो या डी सी बी बोलो, इन सभी का सम वन एट्टी होगा। और आपको पता है कि अगर ये डी बी डायमीटर है तो ये होगा हमारा ninety, angle in a semi circle ninety, मतलब ये नाइन्टी डिग्री हो जाएगा। D B C D C D and क्या हमारा बी, सी डी बी हमें फाइंड करना है। सी बी डी कितना है, सी बी डी हम फाइंड कर चुके हैं फोर्टी, ये हमें फाइंड करना है, ये हमारे पास फोर्टी डिग्री है। एंड डी सी बी कितना है, डी सी बी है ninety equals to one eighty. अब एंगल सी डी बी कितना, ये कितना वन थर्टी और ये one eighty, one thirty minus करेंगे कितना आ जाएगा हमारा, वन थर्टी माइनस करेंगे तो ये जाएगा फिफ्टी डिग्री। ओके, तो ये फिफ्टी डिग्री, तो एंगल सी डी बी किसके इक्वल होगा, एंगल ये वाला जो सी डी बी है किसके इक्वल होगा, बी सी पी के, एंगल इन ऑल्टरनेट सेगमेंट, ये भी कितना हो जाएगा फिफ्टी डिग्री। ओके, इसमें लिख देंगे angle in alternate segment, simple है। फिर हमें क्या चाहिए, एंगल ए डी बी चाहिए, ए डी बी, तो ए डी बी कैसे फाइंड करेंगे, ये भी डायमीटर है, ये नाइन्टी है, तो हम क्या कह देंगे यहाँ पर, ये सिक्सटी है, ये नाइन्टी है, तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा सिक्सटी नाइन्टी वन फिफ्टी, ये थर्टी हो जाएगा सिंपल, तो ये वैल्यू आ जाएगी थर्टी हमारी। तो एंगल इसको हम फाइंड करके बताएंगे कैसे कि हम इन ट्रायंगल लिखेंगे ए बी डी, फिर उसमें हम बिल्कुल इस तरीके से इसको दिखाकर तब दिखाएंगे कि एंगल हमारा ए डी बी कितना आ रहा है, ए डी बी आ रहा है हमारा थर्टी डिग्री। ओके, पूरा कंप्लीट दिखाना है, ऐसा नहीं करना है, इसको आप अपने आप कर लेना। ये हो गया हमारा question number fifteen, simple. Next देखेंगे इसमें अब हम, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास सिक्सटीन। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में देखेंगे कह रहा है कि in the given figure show the circle with centre O and B C D is a tangent to it so that angle A C D and B A C ninety degree है। ये प्रूफ करना है आपको। कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, अब हम कुछ भी गिवन नहीं किया और एंगल का सम आपको नाइन्टी गिवन दिखाना है। तो देखेंगे, देखो जो भी हमारे पास गिवन होता है ना, हिंट उसी में ही हाइड होता है, इसमें छिपा होता है। आपको वो हिंट ही उसमें से निकालना निकालना है कि आप अगर उस हिंट को यूज़ करना सीख गए जो उसमें गिवन किया है तो आप क्वेश्चन को कर दोगे, लेकिन अगर आप उसका यूज़ नहीं कर पाए तो वो क्वेश्चन कभी नहीं होगा। तो इसमें गिवन क्या है, गिवन सिर्फ ये है कि ये सेंटर से पास हो रहा है। ओके, तो इसका मीन्स ये है कि अगर हम इसको क्या कर देते हैं, ज्वाइन कर देते हैं यहाँ पर, आपको सो क्या करना है, ये वाला एंगल, ये डी है यहाँ पर, ये सी है, कि A C D to show Angle A C D plus angle B A C किसके इक्वल, नाइन्टी डिग्री के इक्वल। ये प्रूफ करना है। ए सी डी ये वाला एंगल और बी ए सी और ये वाला एंगल, देखो इन दोनों का सम नाइन्टी प्रूफ करना है। कैसे करें सब, और कुछ गिवन नहीं है हमारे पास, लेकिन ये डायमीटर गिवन है। तो हम क्या करेंगे, हमारे पास अगर ये सेंटर है ना, तो अगर हम इसको इससे ज्वाइन कर लें, रेडियस होगी, ये रेडियस होगी। ओके, देखो ये क्या है हमारा टेंजेंट, ओ कॉर्ड और टेंजेंट के बिटवीन एंगल, लेकिन ऑल्टरनेट सेगमेंट में एंगल बन ही नहीं रहा यहाँ पर, ये ये तो सेंटर पे बन रहा है, तो ऐसे इसको हम ये नहीं कह सकते कि ये एंगल इस वाले एंगल के इक्वल होगा। ओके, क्या करें तो फिर हम, लेकिन हमें एक बात पता है कि ये जो रेडियस है और ये टेंजेंट है, इनके बिटवीन नाइन्टी एंगल बनता है। तो आप कह सकते हैं यहाँ पर प्रूफ में क्या कि एंगल कौन सा क्या होगा हमारा इसमें, एंगल ओ सी डी कितना होगा ninety degree, angle between tangent and radii लिख सकते हैं हम, angle between tangent and radius. Okay, O C D two angles का सम है ओ सी ए और plus angle A C D. Okay, ये दो एंगल का सम है, एक तो ये वाला एंगल ओ सी ए और एक ये वाला एंगल ए सी डी। अब देखो ये ओ सी ए और ये वाले एंगल होंगे इक्वल, क्योंकि ये दोनों साइड इक्वल हैं। तो बस हम क्या कह देंगे यहाँ पर एंगल ओ सी ओ को क्या लिख देंगे हम, ओ ए सी लिख देंगे, और ओ ए सी को ही तो हम बी ए सी भी कह सकते हैं, ओ ए सी बोल दो या इसको बी ए सी बोल दो, O A C plus angle A C D, ये कितना हमारा नाइन्टी हो गया प्रूफ। हमें यही प्रूफ करना था। ओ ए सी को हम क्या लिख सकते हैं, बी ए सी, क्योंकि ए वाला एंगल ही तो है। अब आप इसको यहाँ से स्टार्ट कर लो, यहाँ से रहेगा तो ये वाला एंगल, तो बी ए सी एंगल और ए सी डी एंगल का सम हो गया नाइन्टी। यहाँ पर दिखा देंगे हम कि ओ सी ए एंगल किसके इक्वल है, एंगल ओ ए सी के। सिंपल प्रूफ है हमारा। ओके, तो देखने में टफ लगते हैं, हैं बिल्कुल सिंपल हमारे। तो बस आपको समझना क्या है, पकड़ना किस बात को है, पकड़ना है कि इसके हिंट को कि इसमें गिवन क्या है, उसको गिवन का यूज़ कैसे करें हम, जो भी इंफॉर्मेशन गिवन है। ओके, तो नेक्स्ट देखेंगे हम इसमें क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है। सेवनटीन में कह रहा है कि A B C is right triangle with angle B ninety degree and circle with B C is diameter meets hypotenuse A C. क्या कह रहा है ये, ए बी सी एक right angle triangle right angle triangle बनाते हैं सबसे पहले। तो हम स्टार्टिंग करेंगे वहाँ से जहाँ पर हमें क्वेश्चन समझ में आ रहा है थोड़ा सा। तो ए बी सी एक राइट एंगल ट्रायंगल बना लेते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर कह रहा है इसमें बी पर राइट एंगल है ए बी सी। ओके, ये कह रहा है कि a circle with B C as diameter meets hypotenuse A C at D. ये कह रहा है कि बी सी को डायमीटर लेकर ना एक सर्कल बनाओ। जब हम सर्कल बनाएंगे तो वो इस तरीके से ए सी को कट भी करेगा। ओके, कट करता हुआ जाएगा इस तरीके से वो।
ये कह रहा है कि जो ए सी को कट कर रहा है वो कहाँ पर कर रहा है, डी पॉइंट पर कर रहा है। अब ये आपसे कह रहा है कि आपको टू प्रूफ करना है, क्या टू प्रूफ करके दिखाना है फर्स्ट में कि A C into A D किसके इक्वल, ए बी स्क्वायर के इक्वल। ओके, और सेकंड में क्या करना है हमें, बी डी स्क्वायर किसके इक्वल शो करना है, A D into D C. अब देखो आप, ये तो देखो अगर आप ध्यान से देखो ना, ये A C into A D, A C into A D किसके इक्वल है, ए बी के स्क्वायर के। तो वही है ये टेंजेंट और ये जो हमारा कॉर्ड को हम एक्सटर्नली इंटरसेक्ट कराते हैं, ठीक है, तो उसमें जो रिलेशन होता है वही है इस। लेकिन आता कैसा है, ये आता इस तरीके से है, समझेंगे इसे। देखो जिसका भी हमें स्क्वायर चाहिए ना, वो वाला जो साइड है वो साइड जो हमारी टू टाइम्स आनी चाहिए जिन दो ट्रायंगल्स का हम यूज़ करेंगे। जैसे ए बी का स्क्वायर आ रहा है तो आपको वो ट्रायंगल लेना है जिस दोनों ट्रायंगल में ए बी आ रहा हो। जैसे हम लेंगे इस बार ए बी डी, इसमें भी ए बी आ रहा है, और फिर बड़ा ट्रायंगल लेंगे ए बी सी, क्योंकि छोटा ट्रायंगल अगर हम लें तो उसमें फिर ए बी आएगा ही नहीं, तो इसका ट्वाइस होगा ही नहीं, इसका स्क्वायर होगा ही नहीं। ओके, तो ये है इसमें। अब इस वाले छोटे ट्रायंगल को और इस बड़े ट्रायंगल को क्या दिखाना है हमें, इस बड़े ट्रायंगल को पूरे को और इस छोटे वाले ट्रायंगल को सिमिलर कैसे दिखाएंगे। देखो ये एंगल दोनों में कॉमन है, कैसे, इस छोटे ट्रायंगल में देखो या फिर इस बड़े वाले में देखो, लेकिन एक और एंगल दिखाना है सिमिलर के लिए, तो हम क्या करेंगे, देखो ये वाला angle, angle between tangent and chord equals to angle in alternate segment, ये वाला एंगल इसके इक्वल होगा। समझ रहे हो बात को। हम यहाँ पर दिखाएंगे क्या कि अगर हम देखें इन ट्रायंगल किसमें, छोटे वाले ट्रायंगल ए बी डी में एंड ट्रायंगल बड़े वाले ट्रायंगल ए बी सी में, क्या क्या इक्वल दिखाया हमने, एंगल ए एंगल ए के इक्वल, क्या कॉमन हो गया ये हमारा, ये हो गया हमारा कॉमन। और एंगल हम क्या दिखा रहे हैं, ये वाला A B D, A B D किसके equal, angle A C B के, ए सी बी के, angle in alternate segment. Therefore triangle क्या होगा, सिमिलर। लेकिन देखो इनको लिखने का एक प्रॉपर वे होना चाहिए। जैसे हमने ए एंगल ए के इक्वल दिखाया तो यहाँ पर ए लिया है ना, तो यहाँ पर भी हम ए लेंगे, किसका, बड़े ट्रायंगल का। छोटे वाले ट्रायंगल का हमने बी लिया है, लेकिन बड़े वाले ट्रायंगल का हमने सी के इक्वल दिखाया तो यहाँ पर सी लेंगे। इस चीज़ को ध्यान से समझना, क्यों, क्योंकि अगर आपने इसको सही से नहीं लिखा तो आप करस्पॉन्डिंग साइड फाइंड करने में बहुत प्रॉब्लम होगी। ये हमने Similarity में आपको समझाया था, तो Similarity ट्रायंगल आप देख सकते हो, उसमें आपको ये चीज़ें समझ में आने लगेंगी। ओके, तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसमें इसमें करेंगे हम क्या, ये सी को रखा हमने, जहाँ पर बी को रखा है सी को रखा। अब जो बच जाता है इसमें, इसमें डी बच रहा है और इस वाले में बड़े वाले ट्रायंगल में बच रहा है बी, तो यहाँ पर रखेंगे बी। तो ये हो गया बाय एंगल एंगल प्रॉपर्टी या पोस्टुलेट। ओके, ये हो गया हमारा। अब हम क्या करेंगे, इसमें करस्पॉन्डिंग साइड देखेंगे तो ए बी ये इम्प्लाई करेगा ए बी और ए सी का रेशियो किसके इक्वल होगा, बी डी और किसके, बी सी और ए ए डी और किसके, ए बी के। लेकिन हमें ए बी का स्क्वायर चाहिए, ए बी ए बी कहाँ आ रहा है, एक तो यहाँ आ रहा है, एक यहाँ आ रहा है, इन दोनों पार्ट को इक्वल ले लेंगे। A B upon A C equals to A D upon A B. A B A B इधर जाएगा तो ए बी का स्क्वायर और ये हो जाएगा A C into A D. यही तो चाहिए था हमें कि ए बी का स्क्वायर किसके equal, A C into A D के, A C into A D के। हैंस प्रूफ ये वाला फर्स्ट वाला पार्ट। ऐसे ही सेम हम क्या करेंगे, सेकंड वाले पार्ट को प्रूव करेंगे। सेकंड में कह रहा है कि बी डी का स्क्वायर होना चाहिए, तो बी डी हमारा टू टाइम्स आना चाहिए। तो, तो आपको दो ऐसे ट्रायंगल लेने हैं जिसमें बी डी आ रहा हो। जैसे अगर हम छोटा वाला ट्रायंगल लें ए डी बी, इसमें बी डी आ रहा है, और फिर इसमें भी छोटा वाला ट्रायंगल ले लें तो इसमें भी बी डी आ रहा है। तो इन छोटे ट्रायंगल्स को अब हम सिमिलर दिखाएंगे। कैसे देखते हैं इसको अब हम कि अगर हमें छोटे वाले ट्रायंगल्स को क्या दिखाना है, सिमिलर दिखाना है, तो कैसे दिखाएंगे। छोटे वाले ट्रायंगल्स को भी हम सिमिलर दिखा सकते हैं, कैसे, लेकिन इसको दिखाने के लिए हम क्या करेंगे, इसको देखेंगे कि हमारा फिगर कुछ इस टाइप से है। देखो यहाँ पर राइट एंगल ट्रायंगल बना हुआ है, हम सर्कल नहीं बना रहे, यहाँ राइट एंगल ट्रायंगल बना हुआ है। और अगर आप इसे ध्यान से देखो ना इस फिगर को, तो ये भी यहाँ पर भी राइट एंगल ट्रायंगल होगा, क्योंकि इसने कहा है कि बी सी डायमीटर लिया हुआ है। ओके, तो बी सी डायमीटर, तो ये angle in semi circle ninety होता है, तो ये यहाँ नाइन्टी होगा हमारा। समझ गए बात को। इसका क्या यूज़ है, इसका यूज़ ये है कि आप अब हम छोटे ट्रायंगल्स को भी सिमिलर प्रूव कर सकते हैं। कैसे, लेट कर लो ये वाला एंगल है एक्स, तो ये एक्स है, ये नाइन्टी है, तो ये कितना होगा, ये हो जाएगा नाइन्टी माइनस एक्स। समझ रहे हो बात को, क्यों, क्योंकि इन सभी का एंगल क्या, इन एंगल्स का सम क्या होगा, वन एट्टी होगा। एंगल एक्स ये वाला नाइन्टी और ये जो एंगल हमने फाइंड किया है बी, इन सभी का सम कितना होगा, वन एट्टी। तो एंगल बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एंगल बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, नाइन्टी इधर आकर माइनस होगा हमारा वन एट्टी से, और फिर एक्स, तो हो जाएगा नाइन्टी माइनस एक्स, इसलिए नाइन्टी माइनस एक्स। ऐसे ही सिमिलरली अगर हम बड़े वाले ट्रायंगल में देखें, इसको हमने एक्स लेट किया है बड़ा, ये यहाँ पर नाइन्टी, तो ये क्या हो जाएगा हमारा नाइन्टी माइनस एक्स, और अगर ये नाइन्टी माइनस एक्स है तो ये एक्स हो जाएगा इस बार। क्यों, ये नाइन्टी माइनस एक्स, ये नाइन्टी, तो ये हो जाएगा एक्स। आप इसको ऐसे कर सक करके देख सकते हो कैसे, कि ये वाला एंगल लिया हमने नाइन्टी माइनस एक्स, ये वाला एंगल नाइन्टी, ये वाला एंगल हमें फाइंड करना है, इसको हमने बी ले लिया। वैसे हम इसको सिंपल बोलेंगे यहाँ पर कि अगर हमने इसे डी माना है इस पॉइंट को, तो इसे डी बी सी बोलेंगे। क्या बोलेंगे, D B C angle. इन एंगल का सम वन एट्टी होगा, ये नाइन्टी और ये नाइन्टी प्लस हो जाएंगे, वन एट्टी आएगा, और minus x plus angle D B C, okay, equals to one eighty.
अब माइनस करेंगे डी बी सी, ये वन एट्टी से वन एट्टी कैंसिल हो जाएगा, एक्स इधर आकर, तो डी बी सी की वैल्यू एक्स इस टाइप से ही आ गई हमारी। अब दोनों ट्रायंगल को सिमिलर दिखा सकते हैं कैसे, कि अगर आप देखो इन ट्रायंगल किस में, ए बी डी में, और ट्रायंगल किस में, बी डी सी में, ये एंगल इसके इक्वल, एंगल ए किसके equal, angle D B C के। एंगल आप नाइन्टी नाइन्टी भी दिखा सकते हो, ओके, आप एंगल नाइन्टी नाइन्टी भी दिखा सकते हो, या फिर ये वाला एंगल ए बी डी किसके equal, angle D C B के, ये हो गए। तो ये देयरफॉर ट्रायंगल क्या हो गए, सिमिलर। कौन कौन से, A B D, therefore triangle A B D similar हो गए किसके, ए एंगल किसके इक्वल है, इस छोटे वाले बी के इक्वल है, तो यहाँ बी लेंगे हम। बी किसके इक्वल है, ये बी किसके इक्वल है, इस वाले सी के इक्वल है, तो यहाँ सी लेंगे, और बचा है डी, यहाँ पर भी डी बचेगा। तो इसका मतलब ये हमने इस तरीके से प्रॉपर वे में लिख लिया। प्रॉपर वे में लिख लिया अगर हमने बाय एंगल एंगल पोस्टुलेट, तो इससे कॉरस्पॉन्डिंग साइड का रेशो हम इजीली फाइंड कर सकते हैं। कैसे, हम लेंगे कॉरस्पॉन्डिंग साइड क्या, ए बी और B C and B D and C D, A D and B D, इस टाइप से। अब बी डी बी डी कहाँ आ रहा है, इसमें आ रहा है। इस पोर्शन को इक्वल लेंगे तो बी डी का स्क्वायर किसके equal, C D into A D, ठीक है। तो ये A D into C D बोला, C D into A D बोलो, कुछ भी बोल सकते हो। ये हो गया, यही करना था हमें, हैंस प्रूफ हो गया। ये तो करना था हमें बी डी का square A D into C D, A D into C D, C D का आ, कह सकते हो इसे, ए सी डी भी कह सकते हो, डी सी भी कह सकते हो, एक ही बात है। ये हो गया हमारा सिंपल क्वेश्चन, ये हो गया इसका सेकंड पार्ट। तो इस टाइप से आप कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन नेक्स्ट देखेंगे इसमें। अब हम क्वेश्चन नंबर एटीन देखते हैं। Given in the given figure A C equals to A C किसके इक्वल दिया, ए के इक्वल दिया। शो करना है आपको, show that C P equals to E P और फिर B P equals to D P कैसे करें हम बताओ। देखो जब कभी भी आपको इस तरीके से क्वेश्चन गिवन किया होना तो आपको जो हिंट गिवन है उसका आपको यूज़ हमेशा करना है। जो भी गिवन इन्फॉर्मेशन है उसका यूज़ जब तक नहीं होगा तब तक क्वेश्चन नहीं होगा सोल्व, बात ध्यान रखना। ओके, तो गिवन पर ही क्वेश्चन डिपेंड करता है कि हमें गिवन वैल्यू क्या है और उसका हम यूज़ किस टाइप से कर सकते हैं, तो यही हमें देखना है। क्वेश्चन में गिवन का यूज़ अगर आप करना सीख गए तो आप क्वेश्चन को कैसे भी क्वेश्चन दे दे आप कर सकते हो उसे। तो ये हमारा फर्स्ट हमें दिखाना है क्या, C P equals to E P, और सेकंड हमें शो करना है B P equals to D P. Okay, करेंगे इसको सो प्रूफ।
ये शो करना है हमें। और गिवन क्या है कि ए सी साइड क्या है, ए ई के इक्वल। आप गिवन लिख सकते हो ए सी साइड किसके इक्वल, ए ई के। क्वेश्चन को प्रॉपर वे में इस तरीके से लिखते हैं, पहले गिवन फिर टू शो या टू प्रूफ जो भी हम कर रहे हैं, और फिर हम प्रूव करते हैं उसका। गिवन में A C equals to A E, और कुछ भी गिवन नहीं है। अब ए ए सी और ए ई क्या बता रहा है हमें, हमें तो प्रूव करना है ये सी पी और ई पी इक्वल है। कैसे बताएं इसे हम, तो अगर हम इसे यहाँ ज्वाइन कर लेते हैं, अब ए सी और ए ई को देखो, अगर ये इक्वल है तो ये वाला एंगल इक्वल होंगे, ठीक है। यहाँ पर दिखाएंगे हम एंगल ए सी ई किसके इक्वल होगा, एंगल ए ई सी के। क्यों? क्योंकि हमारा ए सी किसके इक्वल है, ए ई के इक्वल है, इसलिए इसके अपोजिट एंगल्स भी इक्वल हैं। ओके, अब इसको फर्स्ट इक्वेशन देते हैं। ऑल्सो ये वाला जो एंगल होगा इसको हम एक्सलेट करते हैं, ये इसके इक्वल होगा। क्यों? एंगल ही ना सेम सेगमेंट, देखो इसी कोड अगर हम इसको मिला देते हैं, बी डी से ये वाला एंगल बन रहा है और बी डी से ये वाला एंगल बन रहा है, तो हम यहाँ पर कह सकते हैं angle B C D equals to angle किसके, ये हो जाएगा एंगल हमारे किसके, बी ई डी के, एंगल इन सेम सेगमेंट, इनको हमने एक्सलेट कर लिया, इसे कह देंगे एंगल इन सेम सेगमेंट। अब अगर हम बोथ साइड इन दोनों एंगल को माइनस कर दें, ठीक है, बोथ साइड एक्स को माइनस कर दें, एक्स को अगर हम बोथ साइड माइनस कर दें इक्वेशन फर्स्ट में, subtract both side, subtract both side by x, x से बोथ साइड माइनस करेंगे, एंगल ए ई सी। अब इसमें से ये वाला एंगल माइनस किया, ये वाली वैल्यू क्या हमारी बी सी डी की वैल्यू है, तो ये कितना हो जाएगा हमारा एंगल बचेगा ये डी सी ई, या फिर इसे पी सी ई कह सकते हैं, पी सी ई, और यहाँ पर इसे एंगल कह सकते हैं ये वाला पी ई सी। और अगर ये दोनों एंगल इक्वल हो गए, अगर ये दोनों एंगल इक्वल हो गए इस बार, तो इनके अपोजिट साइड भी इक्वल होंगी, तो हम कह देंगे ये इम्प्लाई करेगा क्या कि पी सी किसके इक्वल हो गया हमारा पी सी या सी पी किसके इक्वल हो गया हमारा पी ई के। ओके, ये हो गया फर्स्ट वाला प्रूफ। अब ऐसे ही हम इस वाले पार्ट को दिखाएंगे, कैसे, देखो ये वाला एंगल हमने इस वाले एंगल के इक्वल दिखा दिया। अब ध्यान से देखें तो इस डी ई से ये वाला एंगल बन रहा है और डी ई से ये वाला एंगल बन रहा है, मीन्स ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल होगा। क्या करो, देखने में तो नहीं लग रहा, पर ये होंगे हमारे इक्वल क्योंकि एंगल ही ना सेम सेगमेंट है। ओके, तो ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल, तो हम यहाँ पर दिखाएंगे क्या सेकंड वाले पार्ट में एंगल डी बी ई किसके इक्वल होगा, एंगल मान लेते हैं इसको हमने वाई वाई मान लिया, ये इक्वल हो गया हमारे। डी बी किसके equal, angle D B E किसके इक्वल, डी सी ई के, डी सी ई के।
इसको वाई मान लिया, ये वही angle in a same segment. Similarly angle कौन सा, अब हमारा कौन सा होगा, अब होगा हमारा ये वाला एंगल, ये वाला देखो और ये वाला देखो, ये बी सी से ये वाला एंगल बन रहा है, बी सी से ये एंगल बन रहा है, तो ये भी एंगल इन सेम सेगमेंट हो गया। B D C equals to angle B E C, ये भी क्या होगा हमारा Y, angle in a same segment. तो ये भी हमारा वाई वाई हो गया, ये भी वाई हो गया, ये भी वाई हो गया, और अगर ये वाई वाई हो गया तो इन ट्रायंगल इसमें बी पी डी में क्या होगा, हमारी बी पी साइड किसके इक्वल हो जाएगी, डी पी के इक्वल हो जाएगी। क्यों, क्योंकि हमारी क्या है, एंगल इक्वल है, ये angle B equals to angle D के, बस यही करना था हमें, हो गया हैंस प्रूफ्ड। ओके, ये हो गया सिंपल हमारा question number eighteen. Next question करते हैं इसमें क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखें, कह रहा है कि A B C D E is a cyclic pentagon, A B C D E is a cyclic pentagon with centre of its center of its circumcircle at point O such that A B equals to B C equals to C D and angle A B C one twenty degree. इसका मीन्स एक पेंटागोन है जो सर्कल के अंदर बना हुआ है, कुछ इस टाइप से। ये कह रहा है कि एक पेंटागोन है हमारा, पेंटागोन सर्कल के अंदर बना हुआ है जिसमें तीन साइड इक्वल भी है हमारी, कौन कौन सी, A B B C C D. मान लेते हैं तीनों साइड है, इनको नाम दे देते हैं हम A B B C C D और इसको ये ले लेते हैं। अभी कह रहा है कि B angle A B C कितना है, वन ट्वेंटी है, तो आपको फाइंड करना है बी ई सी फाइंड करना है। बताओ बी ई सी कैसे फाइंड करोगे, तो फर्स्ट फाइंड करना है हमें क्या, angle B E C, angle B E C and second में क्या फाइंड करना है हमें, सेकंड में करना B E D, angle B E D, B E D find करना है। फिर तो इसको अगर हम यहाँ पर ज्वाइन कर देते हैं कुछ इस टाइप से, तो बी ई सी मिल जाएगा हमें। लेकिन बी ई सी की वैल्यू क्या होगी, कैसे निकालें बी ई सी, तो देखो अगर हम इसमें एंगल इन सेम सेगमेंट वाला रिलेशन लगाएं, क्योंकि उसमें कोई भी रिलेशन यूज नहीं हो रहा और हमारे पास गिवन ये साइड है, इस गिवन साइड का कैसे यूज होगा, देखो ये साइड ये एंगल और यहाँ पर अगर हम इसको यहाँ ज्वाइन कर दें तो क्या होगा हमारा, ये वाला एंगल, ये दोनों एंगल इक्वल होंगे। अब ये वाला एंगल कितना होगा, क्या हम ये फाइंड कर सकते हैं, यस। देखो ये वाला एंगल हम फाइंड कर सकते हैं कैसे, क्योंकि देखो ये दोनों साइड इक्वल है, तो ये वन ट्वेंटी है तो ये दोनों एंगल होंगे हमारे इक्वल, और ये दोनों वैल्यू होंगे हमारी वन ट्वेंटी है तो ये दोनों का सम सिक्सटी होगा, मीन्स थर्टी थर्टी हो जाएंगे, ये थर्टी तो ये थर्टी हो जाएगा सिंपल। तो फाइंड कर लेंगे इसको हम कैसे, कि हम देखेंगे इन ट्रायंगल किस में, ए बी सी में, ए बी सी में ये दोनों एंगल होंगे इक्वल। अगर हम इनको एक्स एक्स लेट कर लेते हैं तो एंगल ये वाला जो है हमारा क्या, B A C plus angle ये वाला जो है B C A और plus angle A B C, तीनों का सम कितना होगा one eighty. B A C कितना एक्स, बी सी ए भी एक्स, ये angle one twenty equals to कितना वन एट्टी, ये two x one twenty minus कर देंगे कितना हो जाएगा सिक्सटी, एक्स की वैल्यू हो जाएगी थर्टी डिग्री। ओके, एक्स की वैल्यू थर्टी डिग्री तो ये भी थर्टी डिग्री हो जाएगी। तो हम दिखा देंगे एंगल बी ए सी किसके इक्वल हो जाएगा, एंगल बी ई सी के, ये भी हो जाएगा थर्टी डिग्री। क्यों, angle in a same segment. Okay, ये लिख सकते हो इसमें आप। फिर क्या करेंगे इसमें हम बी ई डी देखो आप कैसे फाइंड करोगे, बी ई डी कैसे फाइंड करेंगे, बी ई डी कुछ relation angle in a same segment और angle in a same segment लगाए हम तो ये कुछ इस तरीके से बनेगा हमारा। और हम ये वाला एंगल ही नहीं पता हमें, तो ये वाला एंगल कैसे बताएंगे हम, और ना ही हम ये वाला एंगल फाइंड कर पा रहे हैं। तो इसमें अगर हम ध्यान से देखें क्या क्या देख सकते हैं हम इसमें जिससे हमें ये वाला एंगल मिले, तो क्या हम इसमें फाइंड कर सकते हैं इसका क्या angle B C D angle find कर सकते हैं इसमें हम। अगर हम इसे साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल माने तो ये वन ट्वेंटी है तो ये कितना हो जाएगा सिक्सटी हो जाएगा, इसको ऐसे कह सकते हैं इन दोनों का सम वन एट्टी होगा हमारा। ओके, और ये सिक्सटी हो जाएगा तो पर इसका इससे रिलेशन तो कुछ भी नहीं आ रहा, ये वाला एंगल कितना होगा हमारा। अब इसमें हम देखो वही करेंगे क्या कि इसमें ये वाला एंगल फाइंड कर लेंगे। कैसे फाइंड करेंगे, इस वाले एंगल को अगर हम यहाँ ज्वाइन कर देते हैं, क्योंकि ये वाली साइड की साइड वो है हमारी क्या इक्वल है। देखो ये वाला एंगल जितना होगा उतना ही एंगल ये होगा, मीन्स ये थर्टी तो ये भी थर्टी होगा हमारा, और ये थर्टी है तो ये भी थर्टी होगा, और ये थर्टी थर्टी है तो ये वन ट्वेंटी हो जाएगा बिल्कुल सेम इसी की तरह, और ये वन ट्वेंटी है तो ये एंगल कितना हो जाएगा सिक्सटी, क्योंकि देखो ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बन रहा है, कौन सा बी सी डी ई। ध्यान से अगर हम देखें तो इसको साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बन रहा है ये वाला हमारा, ठीक है। इसको अगर हम ध्यान से देखें तो ये बन रहा है हमारा साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, जिसमें हमने ये वाला एंगल फाइंड किया है C. Okay, B C B C D E, ये वाला एंगल फाइंड किया, ये वाला, और इन दोनों एंगल का सम वन एट्टी होगा। तो सबसे पहले हम बी सी डी कैसे फाइंड किया हमने इसको दिखाएंगे। सेकंड पार्ट में हम दिखाएंगे क्या कि एंगल बी ए सी किसके इक्वल होगा, इक्वल होगा बी डी सी के, बी डी सी के इक्वल होगा, ये कितना हो जाएगा हमारा थर्टी डिग्री।
बी डी सी और ये होगा हमारा इक्वल डी बी सी। तो अब देखेंगे इन ट्रायंगल, तो ये तो वही है हमारा angle in a same segment. In triangle अगर हम देखें बी डी सी में, बी डी सी में इन तीनों एंगल का सम एंगल बी सी डी और प्लस ये दोनों एंगल कौन से, C B D, C B D और सी डी बी, इन दोनों का सम वन एट्टी होगा। ये बी सी डी कितना आ जाएगा हमारा, बी सी डी आ जाएगा हमारा कितना, ये थर्टी और थर्टी सिक्सटी हो जाएगा, तो बी सी डी कितना हो जाएगा सिक्सटी इधर माइनस कर देंगे तो कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी। ओके, ये हो जाएगा वन ट्वेंटी और ये वन ट्वेंटी है तो ये सिक्सटी हो जाएगा क्योंकि इन दोनों का सम होगा वन एट्टी। अब देखेंगे इन साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल किसमें, बी सी डी ई में, cyclic quadrilateral B C D E में देखेंगे तो इसमें क्या होगा, angle B C D plus angle ये वाला angle B C D plus angle B E D ये वाला, इन दोनों का सम कितना होगा one eighty. B C D हमने फाइंड कर लिया वन ट्वेंटी, तो एंगल बी ई डी की वैल्यू कितनी हो जाएगी sixty degree. Okay, one twenty इधर माइनस किया, ये आ गया सिक्सटी डिग्री। ये करना था इसमें सिंपल। तो ये हो गया हमारा question number ninety. Next question देखेंगे इसमें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में कह रहा है कि in the given figure O is the centre of the circle tangent at A and B meet at C, if angle A C O thirty degree, ये आपको एंगल फाइंड करने हैं। तो अगर हम इसको देखते हैं कुछ इस टाइप से फिगर बना हुआ है इसमें, ये थर्टी डिग्री, ओके, और क्या है हमारे पास गिवन, सेंटर पर ये एंगल ओ एंड ये वाली वैल्यूज़ हैं पी, ये ए बी और ये सी, ये थर्टी डिग्री। और हमें क्या गिवन है और नहीं है कुछ भी गिवन, हमें फाइंड क्या करना है, फाइंड करना है angle B C O and angle A O B और angle A P B. B C O कहाँ है, बी सी ओ। सबसे पहले बात करें इन दोनों ट्रायंगल की, ये दोनों ट्रायंगल होंगे कॉन्ग्रुएंट हमारे, क्यों, angle between tangent radii ninety होता है हमारा, ये नाइन्टी ये नाइन्टी ये साइड कॉमन और ये रेडियाई ऑफ सर्कल ऐसे दिखा सकते हैं हम, या फिर कह सकते हैं tangent from exterior point equal होते हैं तो ये साइड इसके इक्वल, ये कॉमन, और ये हम एस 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 से भी इक्वल दिखा सकते हैं, बाय आर एच एस से भी इसको इक्वल दिखा सकते हैं, कोई भी प्रॉपर्टी लगा सकते हैं। तो ट्रायंगल क्या होगा हमारा, ओ ए सी कॉन्ग्रेंट हो जाएगा किससे, ट्रायंगल ओ बी सी के बाय। अगर आपने क्या दिखाया है, ये रेडियाई ऑफ सर्कल दिखाई, ये वाली साइड कॉमन दिखाई आपने, ओके, और ये नाइन्टी डिग्री दिखाई, तो बाय आर एच एस दिखा सकते हो आप। और फिर अगर ये कॉन्ग्रेंट है तो इनके कोरस्पॉन्डिंग एंगल और साइड्स इक्वल होंगे, तो इसका means angle A C O जितना होगा वही एंगल हमारा कितना होगा, बी सी ओ होगा, और ये हो जाएगा थर्टी डिग्री। फर्स्ट वाला आ गया B C O thirty degree, okay. Second वाले में ए ओ बी चाहिए, ए ओ बी। अब देखो ये थर्टी डिग्री है, ये कितना है, ये भी थर्टी डिग्री। आप वैसे तो हमें पता है कि क्या, कि एंगल बिटवीन टेंजेंट्स, ठीक है, angle between external tangents and radii, इन दोनों का सम वन एट्टी होता है, इन दोनों का सम कॉम्प्लीमेंट्री होता है। आप इसको डायरेक्ट भी फाइंड कर सकते हो कि angle A O B plus angle A C B कितना होगा हमारा, वन एट्टी होगा। ये हो गया हमारा one eighty. A O B की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, ये हमारा सिक्सटी आ गया, थर्टी थर्टी सिक्सटी, तो ये वैल्यू हो जाएगी हमारी कितनी, ये वैल्यू हो जाएगी ए ओ बी की value one twenty, sixty minus कर देंगे तो ये हो जाएगा वन ट्वेंटी डिग्री। फिर थर्ड है हमारे पास क्या, थर्ड है A P B, A P B ये वाला एंगल चाहिए। अब देखो अगर हमारे पास ये वाला एंगल हो गया तो इसका हाफ ये होगा हमारा, क्यों, angle subtend by an arc at किस पर, circle is twice the angle subtend on other parts of the circle. तो यहाँ पर होगा हमारा angle A O B equals to angle twice of angle A P B। इसमें लिख सकते हैं reason, angle subtend by an arc at centre is twice the angle subtend on other part. A O B हमारा कितना आया है वन ट्वेंटी, ये twice of angle A P B, A P B हमें फाइंड करना है, तो ए पी बी कितना हो जाएगा, इसका हाफ हो जाएगा, ये हो जाएगा सिक्सटी, ओके, क्योंकि टू मल्टीप्लाई में इधर आकर डिवाइड में ए पी बी वैल्यू हो गई हमारी। ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का थर्ड पार्ट सिंपल। अब देखेंगे इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है हमारा ट्वेंटी वन, कह रहा है कि A B C is a triangle with A B ten centimetre, B C eight centimetre, A C six centimetre, not drawn to scale, three circles are drawn touching each other touching each other with the vertices as their centres, find the radii of the three circles. Three circle की रेडियाई फाइंड करनी है, इनकी डिस्टेंस गिवन की हुए हैं। तो कुछ इस टाइप से है हमारा फिगर, थ्री सर्कल्स बने हुए हैं, और उनके एक ट्रायंगल है जिनके वर्टेक्स पॉइंट इसके सेंटर्स में हैं इनके, आपको इनकी रेडियस निकालनी है। देखो ये इसकी रेडियस होगी, ये इसकी रेडियस होगी। अगर आप इसकी रेडियस एक्स लेट कर लेते हो, इसकी लेट कर लेते हो वाई, इसकी लेट कर लेते हो जेड, तो इनकी रेडियस हो जाएंगी। और इसने इसने बताया भी है कि A B B C C A कितना है इसमें, बी सी ए सी। तो सबसे पहले ए बी साइड है, ए बी साइड है टेन सेंटीमीटर, तो इसका मीन्स हम यहाँ पर क्या देंगे, वाई प्लस जेड का सम है हमारा ten centimetre, equation number first. फिर बी सी है एट सेंटीमीटर, बी सी है एट सेंटीमीटर, तो हम कह देंगे यहाँ पर एक्स प्लस वाई का सम है कितना, eight centimetre, means second equation. फिर थर्ड है हमारा सिक्स सेंटीमीटर, ए सी की वैल्यू सिक्स सेंटीमीटर, तो हम कह देंगे एक्स प्लस जेड की वैल्यू कितनी है, एक्स प्लस जेड की वैल्यू है सिक्स सेंटीमीटर, ये थर्ड। अब क्या करें इनसे कि एक्स वाई जेड की वैल्यू आ जाए, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, दो इक्वेशन को सोल्व कर लेंगे, इन दोनों को ही सोल्व कर लेते हैं। जैसे इन दोनों को हमने माइनस किया तो ये कैंसिल हो जाएगा, हो जाएगा y minus z equals to eight minus six कितना टू। ये नई equation I, new equation y minus z. अब देखो आप ये भी वाई माइनस जेड में, ये भी वाई माइनस जेड, इनको साइमल्टेनियसली सोल्व करेंगे। और क्या करेंगे हम यहाँ पर साइमल्टेनियसली सोल्व करने के बाद इसमें हम वैल्यू निकालेंगे वाई और जेड की। अब हम निकाल भी सकते हैं इसको कैसे, अगर हमने दोनों इक्वेशन को क्या कर दिया, ऐड कर दिया, adding equation first and fourth, आप सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हो, y plus z equals to ten और यहाँ पर y minus z equals to two. देखो हम इसको सब्ट्रैक्ट भी क्यों कर सकते थे, क्योंकि यहाँ पर वाई भी कोफिशिएंट भी सेम है, लेकिन सेम साइन के साथ है, तो इनको जब हम माइनस करेंगे तो वाई कैंसिल हो जाएगा, लेकिन अगर हम ऐड करते हैं तो नीचे साइन चेंज नहीं होते। ये हमने साइमल्टेनियस इक्वेशन में सीखा था, इसके लिए भी अगर आप में आपके पास कोई डाउट है तो आप उसको देख सकते हैं, चैप्टर को कंप्लीट आपको पता चल जाएगा। ये वाई की वैल्यू आ गई सिक्स। अब हम क्या करेंगे, जेड की वैल्यू फाइंड कर लेंगे इक्वेशन नंबर फोर्थ से या फर्स्ट से। तो अगर हम फर्स्ट ले रहे हैं y plus z equals to ten, y की वैल्यू सिक्स ली हमने, तो जेड की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जेड की वैल्यू हो जाएगी फोर, सिक्स माइनस होकर, ओके ये फोर सेंटीमीटर हो गई, वाई की वैल्यू सिक्स सेंटीमीटर हो गई। अब हम क्या फाइंड करेंगे इसमें, फाइंड करेंगे इसमें एक्स की वैल्यू। एक्स की वैल्यू फाइंड करने के लिए आप कोई भी एक्स वाली इक्वेशन उठाओ, जैसे हम उठा लेते हैं इसमें equation number second, equation number second लेते हैं हम, क्या है x plus y equals to eight, x y की वैल्यू हम फाइंड कर चुके हैं सिक्स, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक्स की वैल्यू हो जाएगी टू, ओके टू सेंटीमीटर। तो ये वैल्यू आ गई हमारी एक्स वाई जेड।